Money is life blood for any business. हम सब जानते हैं पैसे बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं हर बिजनेस के लिए, लेकिन बहुत सारी स्टडीज ग्लोबली जो कंडक्ट कराई गई वो कहती है कि बहुत सारे बिजनेस फेल हो जाते हैं क्योंकि उनके हाथों में पैसा नहीं होता, क्योंकि उन्हें Money Management नहीं आता। बिजनेस के लिए भी Money Management होना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आज के इस वीडियो में मैं आपको 10 ऐसे टिप्स देने वाली हूं जिसके थ्रू आप अपने बिजनेस में Money Management इजीली कर सकोगे और अपने बिजनेस को प्रॉफिटेबल बना सकोगे। So hello and welcome to Freedom Business Hindi YouTube channel और मेरा नाम है रिया। सबसे पहले मैं समझती हूँ कि बहुत एक्सपेंसेस होते हैं बिजनेसेस में। स्पेसिफिकली अगर मैं इनिशियल स्टेज में हूँ, अगर मैं अभी स्टार्ट कर रही हूँ किसी बिजनेस को करना, तो वहाँ पर अननोइंगली बहुत सारे एक्सपेंसेस आ जाते हैं। जैसे एम्प्लॉय जब हायर होते हैं तो उनकी salary, office equipments, everything, but फिर भी हमें अपने कैश फ्लो पर ध्यान देना होता है। तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले टिप के साथ। तो सबसे पहली टिप है नो योर वर्थ वेल। हमें लगता है कि हम उतने अच्छे नहीं हैं या फिर हम आगे बिजनेस ग्रो करेंगे, ऐसे थॉट्स आते हैं as a business person, but हमें अपने वर्थ समझने की बहुत ज़रूरत है। अब फ्रंट आकर आपको अपनी बातें कम्युनिकेट करना चाहिए। जब भी आप अपने क्लाइंट्स के साथ बात कर रहे हो और जब भी कॉन्ट्रैक्ट्स और जब भी पेमेंट रिलेटेड कोई भी कॉन्ट्रैक्ट साइन कर रहे हो या सारी अगर डॉक्यूमेंट्स ले रहे हो, दे रहे हो, तो वहां पर आपको अपने आप को ऐसे कम्युनिकेट करना है जहां पर आप मनी मैटर्स डिस्कस करो। अब मेक श्योर कि अगर आप कोई भी सर्विस या प्रोडक्ट प्रोवाइड कर रहे हो तो आप डिजर्व करते हो to get good payment, to get paid. So know your worth well. अगली टिप है have a business plan and budget. अगर आप एक सेंसिबल बिजनेस पर्सन हो तो आप ये मेक श्योर करोगे कि आपके पास फुल बिजनेस प्लान और बजट हो, क्योंकि अगर आप यहाँ पर ऐसा नहीं करते हो तो आपके कैश फ्लोज जो हैं वो आपके कंट्रोल से बाहर हो जाएंगे and this will result in over spending. इसके अलावा आपको एक एक्यूरेट इनकम स्टेटमेंट बनाना होता है to determine the break even point of your business, क्योंकि ये आपके रेवेन्यू एंड एक्सपेंसेस को जो पूरे साल में हुए हैं उसको समराइज करता है। And this will allow you to calculate your net profit and loss. और सबसे महज बात यह है कि आपको यहाँ पर लोन के लिए भी इन सभी चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि कोई भी मनी लेंडर आपको बिना बिजनेस प्लान और बजट के लोन नहीं देगा आपके बिजनेस के लिए। तीसरी बात यह है कि आपके पास एक business bank अकाउंट होना चाहिए।
एक बार जब आपके पास बहुत सारे पैसे आने लगे तो ये बेटर होता है कि आप उसको सेफ प्लेस पर डाल लो। इसके लिए आपको business bank अकाउंट खोलवा लेना चाहिए, क्योंकि वहां पर आपके पैसे जो है एक तो हायर इंटरेस्ट रेट भी मिलता है, सेफ भी होते हैं। और ये मानना है कि कम से कम आपके बैंक खाते में जो आपके business bank अकाउंट है वहां पर दो महीने के ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस हों, और ये आपको फ्यूचर में हेल्प भी कर सकता है, क्योंकि उतार चढ़ाव कंपनीज के होते रहते हैं। कभी आपको इन्वेस्टमेंट के लिए पैसा चाहिए हो फ्यूचर में तो आप यहाँ से जो है ले सकते हो। आपको एक सिक्योर बैंक अकाउंट रखना चाहिए। And the fourth tip, inventory management. Sensible businessman हो तो आपको इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि आपको बहुत सारे इन्वेंट्रीज जो है ऑर्डर नहीं करने चाहिए at a time. You can choose the best inventory management software जो कि मार्केट में अवेलेबल होते हैं और काफ़ी नॉर्मल प्राइसेस पे अवेलेबल होते हैं। Instead of spending so much on that कि आप इन्वेंट्रीज जो है ऑर्डर कर रहे हो, एक्स्ट्रा इन्वेंट्रीज ऑर्डर कर रहे हो only to clean the dust in store room, तो आपको इन बातों का ख्याल रखना चाहिए सो that ये जो है आपको हेल्प करे टू सेव your money. ये जो है अटमोस्ट इंपॉर्टेंस रखता है फॉर एंटायर सप्लाई मैनेजमेंट और money management. And the next one is disburse your money strategically. हम सब जानते हैं कि as an entrepreneur, as a business person, आप किसी कंपनी को हेड कर रहे होते हो तो आपको बहुत सारे खर्चे लगते हैं, जैसे कि सैलरीज प्रोवाइड करना, क्रेडिट कार्ड के बिल्स भरना, फिर अपने ऑफिस में अगर कोई इक्विपमेंट नहीं है उसकी कमी पूरी करना, बहुत सारे अनएक्सपेक्टेड एक्सपेंसेस भी होते हैं। लेकिन अगर आपके पास एक बार बहुत बड़ा चेक आ गया है, आपको बहुत ज़्यादा मुनाफा आ गया है, इसका मतलब ये नहीं कि आप उसको एक बार में खर्च कर लो। स्ट्रैटेजिकली आपको वहां पर वर्क करना होता है और इस तरह से आप मनी मैनेज कर सकते हो। बेसिकली हमें जो है स्मॉल डिस्काउंट्स भी यहाँ पर इग्नोर नहीं करने चाहिए। जैसे कि ffreedom app के जो सीईओ हैं, he use credit card to pay salaries of employees. इससे क्या होता है, इससे उन्हें हर महीने 25 से तीस हजार रुपए की कमाई होती है। इसके अलावा उन्होंने बहुत सारे डिस्काउंट्स भी ले रखे हैं जिसके थ्रू यहाँ पर वो मनी मैनेज कर लेते हैं। और तो और अ, उन्होंने खुद का पेमेंट गेटवे बना रखा है जिसके थ्रू एम्प्लॉयज को सैलरीज चली जाती है, क्योंकि उन्हें मनी मैनेज करना होता है। हम सबको पता है कि टैक्सेस और ये सारी चीज़ें भी हैं जो यहाँ के एक्सपेंसेस में आते हैं। तो आपको बहुत ही स्ट्रेटेजिकली और बहुत ही इनोवेटिवली चीज़ों को सोचना होता है और क्लेवर माइंड के साथ बिल्स पे करने होते हैं ताकि आपके अकाउंट से सब कुछ एक साथ खाली ना हो जाए। अगला है have a good invoicing system. Invoice बहुत इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि आपको अपने पैसे टाइम पर कलेक्ट करने चाहिए।
आपको जब भी फंड चाहिए होता है तो आप मेक श्योर करो कि आप सही समय पर अपने इनवॉइसेस भेज दो। इसके अलावा अपने कस्टमर्स और आपके जो भी यूजर्स हैं उनके पास भी, अ, वो सब कुछ टाइम पर भेज दो। हो सकता है कि कुछ पेनल्टीज हों जो आपके अकाउंट में आनी हो बट वो आई नहीं हो क्योंकि आपने इनवॉइस रेज नहीं किया है। तो इसलिए इनवॉइस रेज करना, एक अच्छी इनवॉइसिंग सिस्टम होना इंपॉर्टेंट है ताकि सारे पेमेंट्स आपको टाइम पर मिल जाए। अगला है इंश्योर टाइमली पेमेंट्स। ऐसा होता है कि हमें लगता है कि मैं बहुत प्राइसी हो रहा हूं तो हमारे कस्टमर्स या फिर हमारे जो, अ, क्लाइंट्स हैं वो मुझे उतना पे नहीं करेंगे। ऐसा नहीं है। हो सकता है कि आपके जो प्रोडक्ट हो या आपके जो सर्विसेज हो वो उन्हें पसंद आते हों और वो उन्हें अफोर्डेबल लगते हों। सिर्फ ये सोचना कि हो सकता है कि नहीं करेंगे, अ, मैं इस डील को कंप्लीट नहीं कर पाऊंगा, या फिर आप वेट करते हो कि आज डील कंप्लीट हुई है, क्लोज हुई है तो मैं बाद में पैसे मांग लूंगा क्योंकि ये बहुत ही हाई प्राइस है, ऐसा नहीं है। हो सकता है वो बहुत ही कंफर्टेबल हो डील कंप्लीट होते ही पेमेंट के लिए। तो अपने आप को आप अंडर एस्टिमेट ना करें, अपना वर्थ जाने और आप जो कर रहे हो वो सही कर रहे हो, इस चीज को समझो और ask for what you deserve. And the next is evaluate your expenditure. आपके अकाउंट से आपके बिजनेस में कितने खर्चे हो रहे हैं इस चीज को आपको देखने की जरूरत पड़ती है। अपने एक्सपेंसेस को देखो, सेल्स में कितना खर्च हो रहा है, मार्केटिंग में कितना खर्च हो रहा है, सारे एक्सपेंसेस को आप कैलकुलेट करो। आप देखो कि मार्केट में अगर कोई ऐसे सॉफ्टवेयर अवेलेबल हैं जो बहुत ही प्राइसी नहीं हैं बट क्वालिटेटिव हैं, आप उन सॉफ्टवेयर पे काम करो, स्विच करने की कोशिश करो। मनी को मैनेज करना है तो आपको अपने एक्सपेंसेस को इवैल्यूएट करना होगा। एक्सेल शीट बनाओ या फिर बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स ऐसे आते हैं जहां पर आपको सारे डिटेल्स जो है बस एक बार लिखने होते हैं, वो सब कुछ कैलकुलेट कर देता है। Use these things to just see, just evaluate your expenditure, क्योंकि आपको पता होगा कि आपको कितने खर्चे करने हैं और अगर ये खर्च यहाँ से यहाँ चला गया है तो आपको पता है कि आप लॉस में जाने वाले हो। लेकिन अगर आप इवैल्यूएट करते हो, आपको लगता है कि नहीं ये चीज़ें इतने में भी हो सकती है, क्योंकि जब तक आप उसको नोट डाउन नहीं करोगे, इवैल्यूएट नहीं करोगे, आप ये नहीं मैनेज कर सकते। So you need to manage, you need to evaluate. So आपको ये सारी चीजें समझ लेनी चाहिए। Next one is maintain separate business and personal funds. कई बार ऐसा होता है कि हमारा एक ही अकाउंट होता है, उसी अकाउंट में बिजनेस के भी पैसे हैं, उसी अकाउंट में पर्सनल फंड्स भी हैं। तो आप क्या कर सकते हो, आपको पता है, आप ओवर स्पेंड कर दोगे। एंड इसके अलावा आप अपने बिजनेस फंड को भी यूज कर सकते हो फॉर पर्सनल नीड, फॉर अपनी जरूरतें। तो ऐसे में क्या होगा कि आप लॉस में चले जाओगे, जब आपको जरूरत पड़ेगी आपके उस बिजनेस फंड की, आपके पास वो नहीं होगा और and this will result, this will harm your business. तो हमें इस बात को भी समझना है। तो आपको जो है यहाँ पर दोनों चीजें अलग-अलग मैनेज करनी है। Next and last and probably ये सभी चीजों में लागू होता है, Don't fear failure. Failure होते रहते हैं और अगर आप चीज़ें मैनेज नहीं कर पा रहे हो एक बात पर, एक वक्त पर अगर वो फेल हो गया है तो ऐसा इंपॉर्टेंट नहीं है, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि नेक्स्ट टाइम भी वो फेल हो। अगर आप इस बार मनी मैनेज नहीं कर पाए हो, इन सारे टिप्स को फॉलो करो एंड देन देखो आप जो है इजीली मनी मैनेजमेंट कर सकते हो। So this was all about how to manage money to grow your business. Basically आप अपने बिजनेस के लिए मनी मैनेजमेंट कैसे कर सकते हो, ये हमने इस वीडियो में देखा है। दोस्तों मैं बस यही कहूंगी कि कोई भी बिजनेस जो है आप कर रहे हो, आपको अच्छी खासी समझ होती है, लेकिन कुछ पॉइंट पर हम जो है चूक जाते हैं। कई बार हम ओवर स्पेंडिंग कर देते हैं और इसकी वजह से हमें बाद में लॉस हो जाता है। छोटे-छोटे खर्चे भी मैटर करते हैं। इवन अगर आपको लगता है कि इस पचास हजार रुपए के बजट में से मैं दो हजार रुपए अपने ऊपर खर्च कर लूं अपने बिजनेस वाले अकाउंट से, तब भी आपको लॉस हो सकता है, क्योंकि छोटे-छोटे खर्च भी मैटर करते हैं। इसी के साथ करते हैं इस वीडियो को यहीं पे खत्म। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आपको करना है इस चैनल को सब्सक्राइब, ffreedom app को डाउनलोड, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मौजूद है। धन्यवाद।